इंसान और जानवर की दोस्ती सदियों पुरानी है, ये आपने भी देखा होगा, क्योंकि आपके आसपास कई जानवर मौजूद होंगे। कुछ जानवर ऐसे भी हैं जिनसे दोस्ती तो दूर, उनके आसपास भी जाना आपकी जान के लिए खतरा बन सकता है। पर आज हम आपको एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने शेरों से दोस्ती कर पूरे दुनिया को अचंभे में डाला है। मैं बताने जा रहा हूँ Lion Man के नाम से जाने जाने वाले Kevin Richardson के बारे में। इन्हें बचपन से ही जानवरों से बहुत लगाव था। Kevin Richardson एक lion park में फिजियोथेरेपी के रूप में काम करना शुरू किए, जिसके बाद वह ज़्यादातर समय जानवरों के साथ बिताने लगे। तब उन्हें छः महीने के दो शेर के बच्चे को काम संभालने का मौका दिया गया। कुछ सालों में दोनों शेर के बच्चे बड़े हो गए और उन्हें चिड़ियाघर में दे दिया गया। और यही वह पल था जिस समय Kevin Richardson को शेरों की दुर्दशा का एहसास हुआ, जिसके बाद lion park को Kevin Richardson ने छोड़ने का फैसला किया और अपने दम पर conservation sanctuary बनाने का फैसला किया, जहां शेरों को पिंजरे में नहीं रखा जाए और कहीं भी घूम सके। और अंत में Kevin Richardson ने अपने दोस्त के साथ मिलकर 800 हेक्टेयर की सेंचुरी की शुरुआत की, जिसका नाम किंगडम ऑफ वाइट lion रखा, जिसमें 30 से ज़्यादा शेरों और हाइना और बहुत सारे जानवरों को रखा, जहां बिना रोक टोक के जानवर आराम से घूम सके। दस साल के बाद उन्होंने वह शेरों से भी मिले जिन्हें lion park ने चिड़ियाघर को दे दिया था। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल Ready4Shorts को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।